किसी भी सर्किट ब्रेकर पे तुमने एक चीज़ लिखी ज़रूर देखी होगी, जैसे यहाँ पे ब्रेकर है, इस पे लिखा हुआ है यहाँ पे बत्तीस एम्पियर और उसके ठीक नीचे लिखा है दस हज़ार एम्पियर। तो यही हमारा आज का टॉपिक है कि इस दस हज़ार एम्पियर का क्या मतलब होता है ब्रेकर पे। अब सर्किट ब्रेकर एक प्रोटेक्शन डिवाइस है, ये सब जानते हैं, और ये मेनली हमारे सर्किट को दो चीज़ों से प्रोटेक्शन देता है। पहली है ओवरलोड और दूसरी है शॉर्ट सर्किट। अब ओवरलोड का मतलब ये हुआ कि जो भी तुम्हारी MCB का रेटेड करंट है, अगर उससे ज़्यादा करंट उसके अंदर से फ्लो हो गया तो तुम्हारा जो सर्किट है ये उसको ट्रिप कर देगी, यानी कि तुम्हारी सप्लाई को ऑफ कर देगी। फॉर एग्जाम्पल इसके केस में जो इसका रेटेड करंट है वो है बत्तीस एम्पियर। और शॉर्ट सर्किट में क्या होता है, अगर तुम्हारे लाइव और न्यूट्रल वायर दोनों एक साथ मिल जाएं उस कंडीशन को हम बोलते हैं शॉर्ट सर्किट, या फिर जो तुम्हारा लाइव है अगर वो तुम्हारे अर्थ यानी कि ग्राउंड से मिल जाए उस कंडीशन को भी हम कहते हैं शॉर्ट सर्किट। और इन दोनों ही कंडीशन में ये हमारे सर्किट को ऑफ कर देगी। मतलब ये जो बत्तीस एम्पियर है ये एक तरह से इसकी लिमिट है कि इतना करंट ये बिना ट्रिप हुए अपने अंदर से पास कर सकती है। वही है जो इस पर लिखा हुआ है ना दस हज़ार एम्पियर, इसको हम बोलते हैं ब्रेकर की ब्रेकिंग कैपेसिटी। मतलब गड़बड़ी की कंडीशन में ये इतना फॉल्ट करंट अपने अंदर से बिना खराब हुए पास कर सकती है। अगर इसके अंदर से दस हज़ार एम्पियर से ज़्यादा करंट पास हो गया तो ये जो ब्रेकर है पूरी तरह से खराब हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। अब तुम बोलोगे कि अगर ये बत्तीस एम्पियर पर ट्रिप हो जाती है तो अपने अंदर से दस हज़ार एम्पियर कैसे पास कर सकती है? तो अगर कोई भी ऐसी कंडीशन आई कि इसके ट्रिप होने से पहले ही इसके अंदर का जो करंट है वो दस हज़ार एम्पियर को छू गया या फिर उससे ऊपर पहुंच गया तो ये जो ब्रेकर है पूरी तरह से खराब हो जाएगा। अब आखिर ऐसी कौन सी कंडीशन है जब तुम्हारे सर्किट के अंदर जो करंट है वो दस हज़ार एम्पियर को टच कर जाए? अब मैं अगर तुम्हें बताना चाहूँ ना कि कितना ज़्यादा हैवी करंट है तो देखो अंदाज़ा लगाओ। मान लो कोई भी दो सौ चालीस वोल्ट से चलने वाला तुम्हारा डिवाइस है और अगर वो नौ एम्पियर के आसपास करंट ले रहा है ना, दो सौ चालीस वोल्ट पे चलता है और नौ एम्पियर के आसपास करंट ले रहा है, तो उसकी जो पावर है वो होगी दो हज़ार वाट, दो किलो वाट, जो कि तुम्हारा सैंक्शन लोड भी हो सकता है। मतलब तुम्हारा जो मीटर है वो इतनी ही शायद रेटिंग का होगा, क्योंकि हमारे वाला जो मीटर है वो इतनी रेटिंग का है, ठीक है। अब ये कितना है, दस हज़ार एम्पियर। अगर हम यहाँ पे इसको नौ की बजाय दस मान लेना, दस एम्पियर मान लो यहाँ पे, और दो सौ वोल्ट पे मान लो चलो, तो ये पता है कितना ज़्यादा हैवी करंट है। ये जो है हज़ार घरों का लोड उठा सकता है। अगर हर एक घर यहाँ पे दो सौ बीस, वो मतलब दो सौ वोल्ट और दस एम्पियर ले रहा है तो ये पूरे हज़ार घरों का लोड उठा सकता है। ये इतना ज़्यादा हैवी करंट है। अब तुम सोचोगे कि अगर तुम्हारे घर में कोई MCB लगी हुई है तो ऐसी कौन सी कंडीशन है जो इतना ज़्यादा हैवी करंट उसके अंदर से पास होगा? तो सीधी सी बात है, शॉर्ट सर्किट। ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक कंडीशन है भैया। अगर तुम्हारा लाइव वायर न्यूट्रल से या फिर ग्राउंड से टच हो जाए तब ये कंडीशन जो है अराइज होती है। अब यहाँ पे शॉर्ट सर्किट भी ऐसा वैसा नहीं बल्कि डेड शॉर्ट। डेड शॉर्ट से मेरा मतलब यहाँ पे है कि तुम्हारे लाइव और न्यूट्रल या फिर कहूँ लाइव और ग्राउंड के बीच का जो पाथ है उसका रेजिस्टेंस मतलब जीरो के बहुत ही आसपास पहुंच जाए, उस कंडीशन को हम कहेंगे डेड शॉर्ट की कंडीशन। अब ऐसी कंडीशन कब निकलेगी? अगर तुम्हारा कोई भी ऐसा लोड जिसको तुम बहुत ही मोटे वायर से चलाते हो, मतलब ऐसे हल्के फुल्के पतले वायर से नहीं बल्कि मोटे मोटे मजबूत वायर से, क्योंकि पतले वायर का जो रेजिस्टेंस है वो काफ़ी हाई होता है और मोटे वायर का रेजिस्टेंस काफ़ी लो होता है। अगर वे मोटे वायर एक साथ मिल जाएं तो उस कंडीशन में जो रेजिस्टेंस है उनका बहुत ज़्यादा कम होगा।
अब किसी भी सर्किट के अंदर से जो करंट पास होता है वो उसका रेजिस्टेंस पर डिपेंड करता है। मतलब मान लो कोई तुम्हारा 220 वोल्ट है, ठीक है, और तुमने उस पर 220 ओम का एक लोड लगाया है, तो यहाँ पे करंट की वैल्यू होगी I is equal to V upon R होता है। तो यहाँ पे वोल्टेज है 220 और रेजिस्टेंस भी मान लो 220 ओम है, तो यहाँ पे करंट निकलेगा 1 एम्पियर। अगर यहाँ पे तुम रेजिस्टेंस को आधा कर दोगे तो यहाँ पे तुम्हारा करंट हो जाएगा दुगना, यानी कि 2 एम्पियर। अब यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत ज़्यादा लो हो गई, मान लो तुम्हारा 240 वोल्ट की सप्लाई है और वहाँ पे रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है वो डेड शॉर्ट की वजह से यहाँ पे हो चुकी है 0.1 ओम, ठीक है। तो यहाँ पे इसको अगर हम करंट निकालना चाहें, I is equal to होगा, यहाँ पे 0.1 को हम कन्वर्ट कर देंगे 1 में, ऊपर कर देंगे 10 से मल्टीप्लाई, या हट गया पॉइंट, तो यहाँ पे करंट कितना निकलेगा 2400 एम्पियर। मतलब तुम्हारा अगर सर्किट डेड शॉर्ट हो गया और वहाँ पे तुम्हारे सर्किट की जो रेजिस्टेंस है वो 0.1 ओम रह गई, तो उसके अंदर से 2400 एम्पियर जितना हैवी करंट फ्लो करना शुरू कर देगा। और अगर तुमने यहाँ पे और भी अच्छी क्वालिटी के मोटे और हट्टे कट्टे वायर्स का यूज़ किया है और उनका जो रेजिस्टेंस है वो इससे भी ज़्यादा लो चला गया और जो करंट है वो गलती से 10,000 एम्पियर से ऊपर पहुंच गया, तो जो तुम्हारा ब्रेकर है जो तुमने अपने सर्किट में लगाया हुआ होगा ना, वो पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा, फिर वो कभी भी यूज़ के लायक नहीं रहेगा। इसको हम बोलते हैं ब्रेकर की ब्रेकिंग कैपेसिटी।